आपकी खुशी में, आपके गम में, आपकी आशूओं में, आपकी मुस्कुराहटों में, आपके आज में, आपके कल में, आपके साथ होगी एक कहानी और मैं. ये कहानी भी आप लोगों को बहुत पसंद आएगी. अगर ये कहानी आप लोगों को पसंद आए, तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा. साथ ही इसे अपने दोस्तों और जानकारों में शेयर भी कीजेगा ताकि ये कहानी आपके दोस्तों जानकारों तक भी पहुँच सके इसके साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अंजू जी के चैनल का भी लिंक दे रही हूं आप उनके द्वारा कही गई कहानियों को भी उस लिंक पे जाके सुन सकते हैं तो दोस्तों इस छोट इसी कहानी की शुरुआत करते हैं मुर्जाई हुई आखें, फटे होट, उलजे बाल, पीला पड़ा चेहरा, नीले निशान किसी संगीन दास्तान को बया कर रहे थे रेवती का शव अंतिम यात्रा के लिए तैयार है उसे संसकार के लिए ले जाया जा रहा है मा का रोना देखा नहीं जा रहा उसका चितकार पास खड़े लोगों को भी रोने के लिए विवश कर रहा है उसका बार बार गश खाकर गिरना उसके मातरत्वी की असहनिय पीड़ा की अभिव्यक्ति है पिता की आँखे पत्रा गई हैं उनसे आसु निकल नहीं पा रहे हैं ये क्या हुआ? कैसे? क्यूँ? इन प्रशनों का जाल दिमाग में चा गया है रेवती के अंतिम यात्रा से पूर्व हमारी सनातन संस्कृती के अनुसार सनान करा दिया गया सोला श्रिंगार किये गए लाल साडी में उसकी शब को लपेटा गया और बहुत सी ऐसी आवशक परंपराईं जो एक मृत सुहागन के लिए की जाती हैं जल्दी जल्दी पूर्ण की गई रेवती ऐसी सुहागन है जिससे जीने का अधिकार स्वयम उसके सुहाग नहीं छीन लिया रेवती का विवाध डेड़ वर्षपूर राजन से हुआ था माता पिता की लाडली और होनहार रेवती एक अच्छी पत्मी थी साज ससुर ने कभी उसकी शिकायत नहीं की हम उम्र ननत से उसकी खूब जमती थी दोनों बहनों की तरह मित्रवत थी फिर ऐसा क्या हुआ कि उसकी हत्या कर दी गई उसे इन रिष्टों से स्वतंत्र कर दिया गया किसी गरीब की बेटी को उसके पिता से अलग कर दिया गया उस पिता से जिसने बेटी के सुख के लिए अपनी जमीन बेच कर उसका विवह अच्छे परिवार में किया रेवती की मौत को दो महीने बीट गए गाउं की पंचायत में वकीलों की तरह बहस हुई सफेद धोती कुर्ते में बैठे पंचो के मन काले हो गए वो रेवती के पिता पर केस वापस लेने का दबाव बनाते कभी डराया जाता, कभी प्रलोभन दिये जाते और कभी उसकी हिम्मत तोड़ने के दूसरे रास्ते अपनाये जाते किन्तु रेवती का पिता टस से मस नहीं हुआ उसकी सूनी आखीं केवल रेवती के लिए न्याय चाती है अगर न्याय नहीं तो कुछ नहीं पंचायत का मुखिया उसे समझा रहा है देखो, अब रेवती तो वापस नहीं आएगी तुम्हारी जित से तुम्हारी स्वयम का घर बरबाद होगा और राजन का जीवन भी अपनी दूसरी बेटी के विशय में सोचो अच्छा हरजाना ले लो उसकी शादी अच्छे घर में करो राजन को शमा कर दो तुम अपना केस वापस ले लो कौन सा अच्छा घर मुखिया जी क्या ये घर अच्छा नहीं था जिससे मेरी बेटी की अर्थी उठी है रेवती का पिता रोते हुए बोला मुखिया चुप हो गया वो जानता था कि रेवती के पिता का दर्द इतनी जल्दी नहीं जाएगा परन्तु राजन के दबाओ के कारण मुखिया को समझाना पड़ा राजन के पिता एक बार भी बेटे को बचाने के लिए नहीं बोले वो चुप रहे हाद जोड कर बैठे रहे रेवती के पिता से आँखे नहीं मिला पाए बेटे के इस घिनोने कृति ने उन्हें लज्जित कर दिया वो अपराद बोध का भाव लिए पंचायत में बैठे रहे मुँ से एक शब्द नहीं कहा मुखिया ने कहा चौधरी साहब आप भी तो अपनी बात रखो राजन के अब उम्भी क्या है उसे जेल होगी वो भी कठिन कारावास के साथ आप जानते हो न राजन का जीवन बरबाद हो जाएगा राजन के पिता सिर जुकाए बैठे रहे एक तम चुप चाप ऐसा लगता है उनकी चुपपी भी रेवती के लिए न्याय मांग रही है उनके बेटे के इस कृति की सजा मिलनी ही चाहिए पंचायत की मुखिया ने अंततह पंचायत समाप्त कर दी रेवती के पिता का विशाद पून चहरा उससे देखा नहीं जा रहा था उसने कहा आपका दुख मैं क्या कोई भी कम नहीं कर सकता फिर भी आपको जो सही लगे वो कीजे रेवती के पिता जाने किस उधेर बुन में थे उन्होंने उत्तर नहीं दिया पंचायत से उठकर चल दिये सभी सगे संबंदी भी साथ हो लिये पंचायत में आये गाउं के मूख दर्शत भी उठकरे हुए जो तमाशा देखने आये थे उन्हें रेवती से सहानुभूती नहीं थी गाउं में घटी शर्मनाक घटना के अगले एपिसोड में दिल्चस्पी थी अदालत के साल भर की सुनवाई में रेवती के पती को पाँच वर्ष की सहश्रम कारावास की सजा सुनाई गई रेवती के पिता का सब कुछ बिख गया उन्होंने पानी की तरह पैसा बहाया किन्तु रेवती को न्याय दिलाया संपत्ती के नाम पर उनके पास केवल एक घर बचा उसी घर के आंगन में चारपाई पर बैठ कर वो फूट फूट कर रोए आज हमारी रेवती की आत्मा को शांती मिली होगी उसे गर्व होगा अपने पिता पर मा ने पिता को धांडस बंधाते हुए कहा घर में फैली दर्थ की चादर को काटने का साहस किसी में नहीं था सब उसके साथ रहना सीख गए माता पिता अपने दो और बच्चों को चिप्टाई बहुत देर तक रोते रहे पर इस बार ये अश्रु न्याय के खुशी के थे रेवती को श्रधांजली देने वाले थे समय बीता और राजन का घर आज फिर आसपास के लोगों के लिए जमावड़ा है उथल पुथल मची है समझ नहीं आ रहा गाडिया क्यों आई है चुपचाप लोग बैटकर जा रहे है ये तो पक्का है कि कोई अप्रिय घटना घटी है पर क्या ये नहीं पता चल रहा है लगभग बीस गाडियां मानू की ससुराल जा रही है मानू रेवती की ननद है जिसका विवाह तीन वर्ष पूर्व हुआ था उसकी दो वर्ष की बेटी नानी के साथ रहती है गाडी में नानी से लिपट कर बैठी है इधर उधर भागते लोगों को ध्यान से देख रही है गाडियां मानू के घर के आगी रुकी औरतों का जोर से रोना और मानू को पुकारना इस ओर संकेत कर रहा है कि मानू शायद अब इस दुनिया में नहीं है सुबह पांच बजे उन्हें बता दिया गया था कि मानू कपडों पर प्रेस कर रही थी उसका हाथ नंगे तार पर पड़ा और करंट के जोरदार जटके से उसकी मौत हो गई मानू की मा से रोया नहीं गया वो बुत बनकर उसके शव के पास बैट गई हतेलियों को चूमते हुए सिर सहला रही है उसका पिता बेटी के पैरों पर सिर टिका कर ऐसा रोया कि बेहोश हो गया घर में भीर थी गम का माहौल था विलाब था पर साथ ही एक चुप़ी भी थी राजन अपने जीजा को मारने के लिए दोड़ा पर बीच बचाओ कर रहे लोगों ने उसे चुप बैठा दिया उसके ताउ ने कहा अब तो शर्म कर तेरी बेहन की मिट्टी पड़ी है घर में उसके दुरगती मत करवा राजन के बेचैनी उससे बार बार प्रशन कर रही है मानू क्यूँ? मुझे सजा देते मैं अपनी सजा काट रहा हूँ और काटूंगा पर मानू क्यूँ? उसके प्रशन का उत्तर किसी के पास नहीं है गम से डूबा परिवार सुहम को सम्हाल रहा है मानू की हत्या की घटना और दुरघटना को भी भली भाती समझ रहा है मानू के तन पर पड़े चोट के निशानों को देख राजन आग बबुला हो गया वो जोर-जोर से चिलाने लगा बदला मुझ से लेते सजा मुझे देते हमारी मानू क्यूँ? उसका क्या कसूर था वो बार-बार एक ही बात कहे जा रहा था मानू के सभी रिष्टेदार दुखी थे गाओं के लोग भी हैरान परेशान थे ये कैसा न्याय हुआ? सच तो सब जानते थे परन तो किसी की हिम्मत कुछ कहने की नहीं हुई वो घर में दुरघटना का शिकार हुई है मानू जिसे लाड से मानू कहते थे बदले की भेट चड़ गई इस बार कोई पंचायत नहीं केस नहीं, चीक नहीं, दर्द नहीं मानू का जाना दुरघटना है उसके ससुराल वालों पर केस नहीं बन सकता गाउं फिर साथ है पंचों की एक राय है सहानू भूती है पर दबी जबान से निकल रही है भगवान के घर देर है अधेर नहीं इस अनैतिक कर्म के साक्षि नहीं है जो है उसे गाउं देखना नहीं चाहता जाने किस न्याय विधान की स्रजना करना चाहते है रेवती की मा का माय का मानू की ससुराल है इस गाउं की बेटी का बदला उस गाउं की बेटी से अपराधी कौन, सजा किसे ये सोचने की कोई अवश्यक्ता ही नहीं बेटी तो बेटी है उस घर की भी और इस घर की भी उन्हें मारना इतना सरल क्यों है हसमुख, सरल हृदय और समझदार मानू रेवती की हत्यारिन नहीं है वो उस कृत्य पर भी लज्जित थी शायद यही कारण था कि उसने अपने भाई से फिर कभी बात नहीं की वो सदयाव अपराद बोध में रहती पर कुछ कह न पाती मानू का श्रिंगार किया गया और शव यात्रा आरंभ हुई मानू के पिता ने बेटी को कंधा देने की जित की वो शमशान घार तक साथ रहे चिता पर लेटी बेटी को पंच तत्व में विलीन होते देखते रहे गाउं के सभी लोग उन्हें वापस ले जाना चाहते थे परन्तु वो वहीं बैटने के लिए अड़े रहे राजन दूर से पिता की मनस्तिती समझ रहा था परन्तु परस्तितियों के आगे लाचार था वो वापस मुड़ गया मानू के पिता को आभास हो रहा है उसकी पीडा का वो पूछ रही है पापा मेरा क्या अपरात था मुझे क्यों मारा भाई के अपरात की सजा मुझे क्यों मिली मेरी बेटी से उसकी मा क्यों चीनी चुप मत रहो पापा, उत्तर दो मुझे, उत्तर दो प्रश्नों से घिरे मानू के पिता निरुत्तर, निसहाई, कोने में बैठे बेटी की चिता की लपेटों को देखते रहे कोशते रहे समाज की छिचली परंपराओं को जो बहु के लिए सन्विदिन शून्य है, रिक्त हैं उसके मान सम्मान से खोकली है मनुष्टा से, मानव धरम से, करुण और प्रेम से उनके मन में भी बार-बार एक ही प्रश्न उट रहा था मानू तो बहुत लाडली थी, समझधार थी, पड़ी लिखी थी फिर क्यों उसका जीवन, उसका क्या अपरात था तो दोस्तों, आशा करती हूँ आपको आज की हमारी ये कहानी पसंद जरूर आई होगी दोस्तों हमारे समाज में आज भी शादी के बाद में महिलाओं को जिस प्रकार प्रतारित किया जाता है वो सुनकर रूह काप उठती है आज भी समाज में ऐसे लोग मौजूद हैं जो किसी ना किसी वज़य से महिलाओं को इज़त नहीं देते हैं उन्हें नीचा समझा जाता है और अगर शादी के अंदर उन्हें दहेज ना मिले या इस प्रकार की कोई भी उनकी मन की इच्छा पूरी ना की जाए तो वो उसका बदला लेने के लिए उस घर की बेटी को प्रतारित करना शुरू कर देते हैं हाला कि इस कहानी में दहेज जैसा कोई मामला ना था लेकिन फिर भी एक घर की बेटी जिसको उसके पती ने मार दिया उसी की बेहन के साथ ऐसी घटना उसके ससुराल में हुई इस से उसको तो सबक मिला ही कि आखिर जो उसनी किया वही मुड़ के उसको मिला लेकिन क्या इन सब चीजों की जुरत है समाज में ये कहानी हम लोगों को ये सोचने के लिए विवश्च कर देती है कि अगर हम किसी की बेटी के साथ बुरा करते हैं तो कल को हो सकता है कि हमारी बेटी के साथ में भी वही सब कुछ हो इसलिए जिस प्रकार हम अपनी बेटी की इज़त करते हैं उसे हम तवज्जो देते हैं उसी तरह हमें दूसरे की बेटी को भी जिसे हम बहु के रूप में अपने घर लाए हैं उसकी इज़त करनी चाहिए उसका आदर करना चाहिए उसे भी वही प्यार देना चाहिए जो हम आशा करती हूं समाज में ये सब चीजें हम धीरे धीरे करके और नहीं सुनेंगे और इसी एक विचार के साथ में मैं आप सब लोगों से अभी विदा लेना चाहूंगी दुबारा आप लोगों से जल्दी मुलाकात होगी एक नई कहानी के साथ तब तक के लिए आप सब किये खुश रहिए और स्वस्त रहिए नमस्कार